नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शिखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं उत्तरकाशी जनपद के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों को। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, 24 फरवरी 1960 को उत्तरकाशी को किस जिले से अलग कर एक नया जिला बनाया गया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर आपको देहरादून नहीं करना है, इसका सही उत्तर हो जाएगा टिहरी। टिहरी से अलग करके दोस्तों बनाया गया था उत्तरकाशी को। कब? 24 फरवरी 1960 को। इसके अलावा दोस्तों 24 फरवरी 1960 को एक तो गठन हुआ था किसका? उत्तरकाशी का, और दूसरा गठन हुआ दोस्तों चमोली का, और तीसरा जो जनपद बना था वो बना था पिथौरागढ़। तो 24 फरवरी 1960 को दोस्तों तीन जनपदों का गठन हुआ था, उत्तरकाशी, चमोली और पिथौरागढ़। तो यहाँ पर पूछा है उत्तरकाशी को किस जनपद से अलग करके जिला बनाया गया था, ये था दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हमारा टिहरी। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, गंगोत्री मंदिर का निर्माण अमर सिंह थापा द्वारा कब किया गया? तो निर्माण दोस्तों पूछा है, गंगोत्री मंदिर का निर्माण गोरखा सूबेदार अमर सिंह थापा ने किया था 1807 में। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर। और इसका दोस्तों जो पुनरुद्धार है, पुनर्निर्माण है, वो कराया था जयपुर के राजा माधो सिंह ने। जयपुर के राजा माधो सिंह ने गंगोत्री माता जो मंदिर है इसका जो निर्माण, पुनर्निर्माण कराया था वो कराया था 1935 में माधो सिंह ने। और यहाँ पर पूछा गया है कि निर्माण कब, तो 1807 में गोरखा सूबेदार अमर सिंह थापा ने। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। ऊंचाई की बात करें तो गंगोत्री माता मंदिर की दोस्तों ये जो मंदिर है वो है 3048 मीटर। इसके कपाट कब खुलते हैं, अब यहाँ पर आपको पता चलेगा इसका सही उत्तर अगले प्रश्न में। किस मंदिर का शीतकालीन आवास मुखवा है? तो ये हो जाएगा दोस्तों गंगोत्री का जो शीतकालीन आवास है ये है मुखवा गांव में। और इसके दोस्तों जो कपाट खुलते हैं वो कब खुलते हैं? वो खुलते हैं अक्षय तृतीया को। अक्षय तृतीया को बोले तो दोस्तों तब मनाया जाता है गंगा दशहरा, तो उस समय दोस्तों ये खुलते हैं, ये आपको याद रखना है। बद्रीनाथ का जो शीतकालीन आवास है दोस्तों चारों धामों के आपको लगभग लगभग पता होने चाहिए। बद्रीनाथ का दोस्तों जो शीतकालीन आवास है वो है जोशीमठ के नरसिंह मंदिर में। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, जोशीमठ के नरसिंह मंदिर में है बद्रीनाथ का शीतकालीन आवास। इसके अलावा गंगोत्री का यहाँ पर हो ही गया है जो कि इसका सही उत्तर भी है। यमुनोत्री का जो शीतकालीन आवास है दोस्तों वो है खरसाली में, ये आपको याद रखना है। केदारनाथ का दोस्तों जो शीतकालीन आवास है, शीतकालीन जो पूजा होती है केदारनाथ की, वो होती है दोस्तों ऊखीमठ के ओमकारेश्वर मंदिर में। ऊखीमठ के ओमकारेश्वर मंदिर में, ये भी आपको याद रखना है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, 1816 में फ्रेजर ने किसे सबसे बर्बाद स्थान के रूप में वर्णित किया? अब बड़कोट, पुरोला, बाड़ाहाट या ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। अब आपके मन में आ रहा होगा मोरी, तो मोरी दोस्तों नहीं, इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी बाड़ाहाट को। तो बाड़ाहाट को कहा है, ये आपको याद रखना है। ये जो फ्रेजर है, जे बी फ्रेजर, ये सबसे पहले यमुनोत्री व गंगोत्री पहुंचने वाला पहला यूरोपीय था, 1816 में आया था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बाड़ाहाट को इसने कहा था। अगला प्रश्न है, विश्वनाथ मंदिर उत्तरकाशी की शैली क्या है? तो इसका सही उत्तर होगा तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हमारा कत्यूरी शैली में है विश्वनाथ मंदिर उत्तरकाशी। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। किस नदी के तट पर दोस्तों भागीरथी उत्तरकाशी में बहती है? तो भागीरथी के तट पर है, ये भी आपको याद रखना है। इसका दोस्तों जो निर्माण कराया था वो कराया था, अ, कराया था खनेती रानी ने, सुदर्शन शाह की पत्नी थी, उन्होंने इसका निर्माण कराया था विश्वनाथ मंदिर जो उत्तरकाशी में। इसका सही उत्तर हो जाएगा कत्यूरी शैली, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, शक्ति मंदिर में एक विशाल मूर्ति स्थापित है, इसकी ऊंचाई कितनी है? ये दोस्तों जो शक्ति माता मंदिर है, ये दोस्तों जो अभी हमने देखा था ना विश्वनाथ मंदिर, इसी के ही ठीक सामने स्थित है, विश्वनाथ मंदिर के ठीक सामने स्थित है शक्ति माता मंदिर। यहाँ दोस्तों छः मीटर लंबा त्रिशूल स्थापित है। ऊंचाई कितनी है तो यहाँ पर पूछा ही हो जाएगा छः मीटर इसकी ऊंचाई है। तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, छः मीटर मतलब कि एक आदमी की भी लगभग जो हाइट होती है वो उसे अगर कोई लंबा व्यक्ति है तो उसकी छः मीटर हाइट होती है, तो आप समझ सकते हैं इतना लंबा वहाँ त्रिशूल है। अगला प्रश्न है, चिल्यानी सौण में किस नदी पर बना स्टील का आर्च ब्रिज दर्शनीय? तो चिल्यानी सौण उत्तरकाशी में, तो वहाँ कौन सी नदी दोस्तों अलकनंदा आपको करना नहीं है, यमुना आप कर सकते हैं लेकिन नहीं, इसका सही उत्तर हो जाएगा भागीरथी, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कुंड उत्तरकाशी जनपद में स्थित है? सॉरी स्थित नहीं है पूछा है। केदार कुंड, केदार ताल उत्तरकाशी में है, रिग्दू पानी कुंड ये भी वही है, कमलेश्वर महादेव कुंड ये भी उत्तरकाशी में, बैरास कुंड दोस्तों ये हो जाएगा चमोली में। बैरास कुंड चमोली में दोस्तों ये रावण की तपस्थली है, ये प्रश्न भी एग्जाम में आ चुका है, रावण की तपस्थली बैरास कुंड कहाँ स्थित है? दोस्तों ये है बैरास कुंड हमारा चमोली में, तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्लेशियर उत्तरकाशी में नहीं है? चतुरंगी है, खिमलोगा है, डोरियानी है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सतोपंथ। सतोपंथ दोस्तों अलकनंदा नदी निकलती है, ये हो जाएगा हमारा चमोली जनपद में। तो सतोपंथ कहाँ हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा हमारा चमोली जनपद में, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, वारुणी यात्रा का अन्य नाम क्या है? तो वारुणी पंचकोशी यात्रा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। तो ये आपको सीधे सीधे याद रखना है। उत्तरकाशी में दोस्तों लगभग हर साल ये जो वारुणी पंचकोशी यात्रा है, भागीरथी और वरुणा, वरुणा को दोस्तों श्यामलगाड़ भी कहा जाता है, भागीरथी और वरुणा के संगम पर स्नान करने के बाद ये शुरू होती है। और जैसे अठोड़ मेला दिया हुआ है, हारदूत मेला दिया हुआ है, ये भी उत्तरकाशी में ही होते हैं, वहीं लगते हैं।
अगला प्रश्न है, बैसाखी का थोलू हनोल में कब आयोजित होता है? तो ये यहाँ पर पूछा गया, ये हो जाए दोस्तों चौदह अप्रैल। अगला प्रश्न है, कौन सी योजना उत्तरकाशी में सेब की उन्नति हेतु शुरू की गई? ये की गई दोस्तों मिशन एप्पल। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर, सेब की उन्नति हेतु शुरू की मिशन एप्पल। मिशन उत्तरकाशी आपको नहीं करना है। अगला प्रश्न है, सेलकू मेला या सेलकू उत्सव कहाँ मनाया जाता है दोस्तों? ये मनाया जाता है उत्तरकाशी में। एक प्रश्न आपका यही पक्का हो गया, सेलकू मेला या सेलकू उत्सव दोस्तों ये कहाँ मनाया जाता है? उत्तरकाशी में। कब से कब तक दोस्तों ये लगता है? सितंबर में। तो सितंबर का एक ही ऑप्शन है, तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। तो सितंबर में लगता है तो सेलकू उत्सव, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। उत्तरकाशी के जैसे जो मुखवा गांव है, सूखी झाला है आदि स्थानों में लगता है और मुख्य रूप से भागीरथी घाटी में लगता है। अगला प्रश्न है, गंगोत्री मंदिर का निर्माण किस शैली में हुआ है? तो गंगोत्री माता का दोस्तों जो निर्माण है ये है कत्यूरी शैली या छत्र या पैगोड़ा शैली का है। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, जिसके निर्माण में सफेद ग्रेनाइट का प्रयोग हुआ है गंगोत्री माता का मंदिर। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, श्रीकंठ की ऊंचाई कितनी है? तो श्रीकंठ दोस्तों जो पर्वत है इसकी ऊंचाई यहाँ पर आपको बतानी रहेगी। इसका सही उत्तर हो जाएगा सड़सठ अट्ठाईस मीटर है। बिल्कुल आपको याद रखना, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, उत्तरी आवाज नामक समाचार पत्र जो दिनेश नौटियाल द्वारा संपादित किया जाता है की भाषा है? तो उत्तरी आवाज दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी संस्कृत में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर। उर्दू अंग्रेजी कर नहीं सकते, बाकी हिंदी संस्कृत तो उत्तरी है तो हिंदी आप करेंगे नहीं तो संस्कृत कर लीजिए, कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए। अगला, निम्नलिखित में से कौन से समाचार पत्र के संपादक पीताम्बर जोशी हैं? जबरदस्त क्वेश्चन दोस्तों, ये हो जाएगा पर्वतवाणी। पीताम्बर जोशी बीर गढ़वाल के बर्फिया लाल जौंटा, बर्फिया लाल जौंटा पहले वहाँ के विधायक थे, बर्फिया लाल जौंटा बीर गढ़वाल का इन्होंने किया था संपादन। और गढ़ रेवार, ये गढ़ रेवार लिखा है तो गढ़ रेबार दोस्तों ये भी कहानी से निकलता था, गढ़ रेबार उत्तरकाशी से सुरेंद्र दत्त भट्ट द्वारा किया गया था इसका भी संपादन, सुरेंद्र दत्त भट्ट, ये भी आपको याद रखना। इसका सही उत्तर हो जाएगा पर्वतवाणी। अगला, ब्यासी जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? जबरदस्त क्वेश्चन है, सीधे सीधे एक नंबर के लिए आएगा किसी न किसी एग्जाम में। इतने एग्जाम जब शुरू हो जाएंगे दोस्तों, इतने एग्जाम होने हैं तो कहीं ना कहीं किसी न किसी पेपर में ये प्रश्न टपकेगा। तो ब्यासी जल विद्युत परियोजना दोस्तों ये हो जाएगा, यहाँ पर मैं टोन से करेंगे या फिर आप करेंगे यमुना, जल्दी से बताइए दोस्तों, ये हो जाएगा यमुना पर, जो लोहारी गांव है दोस्तों ये भी ब्यासी पर। दोस्तों ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी।
अगला प्रश्न है, आराकोट त्यूनी जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है? पाबर नदी पर स्थित है। इसकी क्षमता आपको बतानी कितने मेगावाट की। दोस्तों ये हो जाएगा इक्यासी मेगावाट, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, छायागाड़ किस बुग्याल का अन्य नाम है? छायागाड़ या सोनगाड़ बुग्याल उत्तरकाशी में, तपोवन बुग्याल ये भी उत्तरकाशी में, कुशकल्याण बुग्याल ये भी उत्तरकाशी में, गुलाबी कांठा बुग्याल ये भी उत्तरकाशी में है। बाकी बहुत सारे बुग्याल हैं, हरकी दून बुग्याल है, देवदामिनी बुग्याल है और भी कई सारे बुग्याल उत्तरकाशी में। अगला प्रश्न है, यमुनोत्री में यमुना की प्रतिमा किस रंग के पत्थर की है? तो ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर दोस्तों यह है काले रंग की। यमुनोत्रा में यम, यमुनोत्री में यमुना माँ की जो प्रतिमा है दोस्तों वो है किस रंग के पत्थर की हो जाएगा? काले रंग की। अगला प्रश्न है, ये भूकंप दोस्तों, भूकंप भूस्खलन इनसे भी प्रश्न अक्सर बनता है एग्जाम में। उत्तरकाशी में 6.6 रिएक्टर स्केल का भूकंप आया था। ये आया था दोस्तों कब? उन्नीस सौ इक्यानबे में। तो उन्नीस सौ इक्यानबे का एक ही ऑप्शन है, ये हो जाएगा 20 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानबे को। तो ये डेट आप सही तो आपको याद रखना है, 20 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानबे को उत्तरकाशी में 6.6 रिएक्टर स्केल का भूकंप आया था। जबरदस्त क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, गोहत्या पाप मुक्ति हेतु प्रसिद्ध तीर्थ पटांगण किस नदी के तट पर है? ये भी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ये हो जाएगा उत्तरकाशी में भागीरथी बहती है तो ये हो जाएगा भागीरथी। वैसे सभी उत्तरकाशी के हैं लेकिन भागीरथी आपको ज़्यादा करना है। अगला प्रश्न है, जाड़ गंगा एवं भागीरथी नदियों के संगम पर कौन सा स्थल स्थित है? अच्छा क्वेश्चन है, जाड़ गंगा एवं भागीरथी नदियों के संगम पर, तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी भैरोझाप। भैरोझाप गौमुख किसके संगम पर है ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। हर्षिल दोस्तों उत्तरकाशी में हर्षिल में भागीरथी और जलंधरी नदी। हर्षिल में कौन सी नदी? भागीरथी और जलंधरी नदी। अगला प्रश्न है, नेहरू पर्वतारोहण संस्थान। अगर आप दोस्तों पुराने पेपर उठाकर देखेंगे, ये कई बार पूछा गया है कि नेहरू पर्वतारोहण संस्थान कहाँ है, बोले तो नेम नेहरू पर्वतारोहण संस्थान दोस्तों उत्तरकाशी में है। चौदह नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ को दोस्तों इसकी स्थापना होती है, ये भी आपको याद रखना है। इसके प्रथम प्रधानाचार्य दोस्तों ये थे ब्रिगेडियर ज्ञान सिंह, वर्तमान में है कर्नल अजय कोठियाल, और प्रथम प्रधानाचार्य कौन थे? ये हो जाएगा ब्रिगेडियर ज्ञान सिंह। तो ऑप्शन नंबर बी की तरफ हम जाएंगे तो ये हो जाएगा बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल मौसमी फलों हेतु प्रसिद्ध है? निम्नलिखित में से कौन सा स्थल मौसमी फलों हेतु प्रसिद्ध है, ये आपको यहाँ पर बताना है दोस्तों। ये हो जाएगा हर्षिल, पटवाड़ी, धराली या सूकी। तो जल्दी से आपको बताना है दोस्तों मौसमी फलों हेतु ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा सूकी, उत्तरकाशी में, ऑप्शन नंबर डी।
अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, गंगा नदी पर भारत का सबसे ऊंचा पुल कहाँ स्थित है? तो ये लंका नामक स्थान पर है उत्तरकाशी में। तो ऑप्शन नंबर ए बनेगा हमारा बिल्कुल सटीक उत्तर। पटांगण अभी हम देख ही चुके हैं, गंगोत्री, मुखवा सभी उत्तरकाशी में। एकमात्र दुर्योधन देवस्थल कहाँ स्थित है? यह है दोस्तों उत्तरकाशी में, रवाई में, रवाई क्षेत्र में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, फेडरिक विल्सन या पहाड़ी विल्सन। फेडरिक विल्सन को ही पहाड़ी विल्सन कहा जाता है। इसने दोस्तों अपने बाग कहाँ लगाए थे? यहाँ पर पूछा है बागान कहाँ लगाए थे? ये लगाए थे दोस्तों हरसिल में। हरसिल उत्तरकाशी में है। और सेब की एक प्रजाति दोस्तों ये बिल्सन भी है। बिल्सन भी एक क्या है, सेब की प्रजाति है। बिल्सन किसकी प्रजाति आएगा? तो एक सेब की प्रजाति है बिल्सन, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, बिस्पुरिया गुफा कहाँ स्थित है? डुंडा, भैरोझाप, बाकी ये गांव के नाम यहाँ पर दिए हुए हैं। तो बिस्पुरिया गुफा दोस्तों उत्तरकाशी में है, पहली बात तो इसे याद रखिए। बाकी उत्तरकाशी के नाड़ा गांव में है, तो उत्तरकाशी में कुल मिला के इतना भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, मेलों इत्यादि के आयोजनों से लड़की को भगाकर की जाने वाली शादी को क्या कहते हैं? ओडाल प्रथा, जोजड़ा प्रथा, माल प्रथा या टके की प्रथा? ये आपको यहाँ पर बताना है। तो ये हो जाए दोस्तों ओडाल प्रथा, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल ऐसे उत्तर। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यटक स्थल उत्तरकाशी में स्थित है? ये हो जाएगा ओसला। ओसला नामक पर्यटक स्थल दोस्तों जैसे खिरसू का है पौड़ी में है, तो इसी तरह से ओसला भी याद रखिएगा। इस तरह का प्रश्न एग्जाम में आ सकता है। ओसला का है तो उत्तरकाशी में है, खिरसू का है तो ये पौड़ी में, इस तरह के प्रश्न एग्जाम में आते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल उत्तरकाशी में है? उत्तरकाशी में दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कौन सा स्थल उत्तरकाशी में हो जाएगा, हिना भैरव घाटी, ये हो जाएगा उत्तरकाशी में, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, कौन सा स्थान उत्तरकाशी में स्थित नहीं है? तांबा खाड़ी सुरंग उत्तरकाशी में बिल्कुल है, भाला बुग्याल, वारसू घाटी ये सभी हैं। सोल घाटी दोस्तों ये है चमोली में। सोल घाटी कहाँ है? ये है दोस्तों चमोली में। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? शक्ति माता मंदिर दोस्तों यहाँ पर तीन मीटर नहीं, अभी हमारा प्रश्न आया था वहां पर, अभी मैंने आपको बताया था छह मीटर ऊंचा एक विशाल त्रिशूल स्थापित है शक्ति मंदिर में। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका गलत, यानी कि असत्य, ऑप्शन नंबर ए। बाकी यमुनोत्री मंदिर के निकट तीन गर्म जल के स्रोत हैं, चलो ठीक है। और बाड़ाहाट का वर्णन स्कंद पुराण मिलता है, ये आपको याद रखना है। बाड़ाहाट का जो वर्णन है वो स्कंद पुराण मिलता है। यहाँ शमसू की पूजा दुर्योधन के रूप में की जाती है उत्तरकाशी में, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, उत्तरकाशी नगर पालिका का नाम बदलकर बाड़ाहाट नगर पालिका कब किया गया? जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, कब किया गया था? पहली बात आपको ईयर याद रखना है, तो ईयर है दोस्तों ये किया गया था कब? 2016 में, तो 8 दिसंबर 2016 को किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। उत्तरकाशी नगर पालिका का नाम बदलकर क्या किया गया है? बाड़ाहाट नगर पालिका।
अगला प्रश्न है, कब राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की ओर से भूकंप की दृष्टि से अति संवेदनशील उत्तरकाशी जिले को भूकंप रोधी मॉडल के रूप में चुना गया? दोस्तों ये चुना गया था अप्रैल 2017 में, तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। तो 2017 आपको यही आपको सीधे सीधे याद रखना है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, उत्तरकाशी भूकंप रोधी मॉडल के रूप में चुना जाने वाला देश का कौन सा जनपद है? यहाँ पर देखिए कब चुना गया था, अप्रैल 2017 में। और अगला प्रश्न है कि उत्तरकाशी भूकंप रोधी मॉडल के रूप में चुना जाने वाला दोस्तों ये हो जाएगा प्रथम जनपद है। कौन सा जनपद है देश का? ये हो जाएगा प्रथम, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, उत्तरकाशी के किस स्थान से चित्रित धूसर मृदभांड अवशेष प्राप्त हुए? ये हुए दोस्तों पुरोला से, पुरोला उत्तरकाशी से। इसके अलावा दोस्तों पुरोला से कुणिंद शासक जो था अमोघभूति, शक्तिशाली शासक था अमोघभूति, इसकी यहाँ से यज्ञ वेदिका भी प्राप्त हुई है। ये भी आपको याद रखना है, जबरदस्त क्वेश्चन है, एग्जाम में आएगा। अगला प्रश्न है, केदारताल कहाँ है दोस्तों? ये हो जाएगा उत्तरकाशी में। केदारताल उत्तरकाशी में है और केदार गंगा यहाँ से निकलती है, तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, देवक्यारा बुग्याल, ये भी दोस्तों कहाँ है? उत्तरकाशी में है। देवक्यारा बुग्याल को ट्रैक ऑफ द ईयर चुना गया। अच्छा प्रश्न है, ये चुना गया दोस्तों 2019 में, तो सीधे सीधे आपको याद रखना है, देवक्यारा बुग्याल को ट्रैक ऑफ द ईयर चुना गया था 2019 में। अगला प्रश्न है, विश्वनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार सुदर्शन शाह की महारानी खनेती द्वारा कब किया गया? अभी हमने देखा था उत्तरकाशी में है, और ये जो जीर्णोद्धार दोस्तों ये करा गया था अठारह सौ सत्तावन में। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। सुदर्शन शाह की दोस्तों मृत्यु होती है कब? अठारह सौ उनसठ में। अगला प्रश्न है, कुट्टी देवी मंदिर कहाँ है दोस्तों? उत्तरकाशी में, और उत्तरकाशी में किस पर्वत पर है पूछा? बिल्सन पर्वत, अभी फ्रेडरिक विल्सन के नाम पर शायद रखा होगा। बंदरपूछ पर्वत, ऐरावत पर्वत। दोस्तों ये हो जाएगा ऐरावत पर्वत पर, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, जबरदस्त क्वेश्चन है, उत्तरकाशी से गोमुख तक के जोन को कब क्षेत्र को कब इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया? उत्तरकाशी से गोमुख तक का क्षेत्र कब इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया? ये किया गया दोस्तों 2012 में, 8 दिसंबर 2012 को। परीक्षा वाणी अगर आपने पढ़ी है तो जबरदस्त रिवीजन दोस्तों आपका यहाँ पर हो जाएगा, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, राज्य का प्रथम वीरता पुरस्कार किसे दिया गया? ये दिया गया दोस्तों उत्तरकाशी के हरीश राणा को। तो इन्हें कब दिया गया ये यहाँ पर पूछा गया, ये दिया गया दोस्तों 2003 में। तो राज्य का प्रथम वीरता पुरस्कार उत्तरकाशी के हरीश राणा को दिया गया 2003 में। अगला प्रश्न है, उत्तरी आवाज का संपादन उत्तरकाशी जिले में किस भाषा बोली में किया गया? ये हो जाएगा दोस्तों संस्कृत। अगर हिंदी होता तो अंग्रेजी तो देखकर भी नहीं करना है, ये हो जाएगा संस्कृत, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, लिमची गाड़ परियोजना किस नदी पर है? तो लिमची गाड़ दोस्तों ये हो जाएगा भागीरथी पर है।
ऑप्शन नंबर सी, लिमची गाड़ी हो जाएगा भागीरथी पर, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, तरुण पर्यावरण विज्ञान संस्थान उत्तरकाशी के किस विकास खंड में है? दोस्तों मोरी आपको नहीं करना है, ये है डुंडा में। डुंडा में है तरुण कुमाऊं, सॉरी तरुण नहीं, नहीं कुमाऊं तो अलग है, तो, तो तरुण पर्यावरण विज्ञान संस्थान उत्तरकाशी के किस विकास खंड में दोस्तों ये हो जाएगा डुंडा में, ऑप्शन नंबर डी। इसके अलावा दोस्तों हिमालय पर्यावरण शिक्षा संस्थान ये भी दोस्तों उत्तरकाशी और टिहरी जिले में कार्यरत है, उन्नीस सौ पचानवे से लगभग दोस्तों ये कार्य कर रही है जैव विविधता के संरक्षण के लिए। और जो तरुण पर्यावरण विज्ञान संस्थान है ये दोस्तों है डुंडा में, उत्तरकाशी में। कुल मिलाकर इतना याद रखिए। तो ये थे आज के हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। Thank you friend, thank you so much. अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। पढ़ते रहिए दोस्तों, बाकी एग्जाम होंगे, नया कैलेंडर भी दोस्तों आएगा, हालांकि समय लगेगा लेकिन जल्दी दोस्तों हो सकते हैं आपके एग्जाम भी। पुलिस भर्ती जो है बहुत जल्दी निपटानी है, बाकी देखते हैं आगे क्या होता है। बाकी अपनी तैयारियां मत छोड़िएगा, भले ही कम पढ़िए लेकिन दोस्तों पढ़िए।